MP के इंदोर में गरीब भुज़ुर्गों के साथ नगर निगम के करमचारियों की अमानवयता की घटना पर शिवरासिंग चोहान ने आक्षन लिया और निगम उपायुक्त प्रताब सोलंकी को तदकाल प्रभाव से निलम बित कर दिया गया इसके साथ ही घटना के समय मौझूद नगर निगम के दो करमचारियों को भी बरखास करने के निर्देश दिये गए हैं शिवरासिंग चोहान ने कहा कि बुज़ुर्गों के प्रती अमानवे वेवार किसी भी किमत पर बरदाश नहीं किया जा सकता नगर निगम करमचारियों पर आरोप है कि उन्होंने बुज़ुर्गों को डंपर में भर कर शेहर के बाहर छोड़ दिया था शिवरासिंग के आक्शन के बाद सभी बुज़ुर्गों को रैन बसेरों में भेज दिया गया है भी इंद और नगर निगम कमिशनर से यह मांग करता हूं उनको चेता हूं कि जिनों ने भी इस तरह का करत्य किया है कि यहां वह इंद और बात करो और या उनके मामडर ने पहुंचा करके यह अमानवी करते हैं इस तरह की हरकत को जानवरों के साथ भी नहीं कर रहें गाडियों के अंदर डालना किसी भी परिस्तिती में नहीं होना चाहिए और अगर इंदोर में हुआ है तो यह शर्मनाग है दिल्ली में ट्रैक्टर रैली के दौरान